जय हिंद मित्रों, आप में से कई लोगों ने एक वेब सीरीज देखी होगी, मिर्जापुर। उसमें एक मुन्ना भैया का कैरेक्टर होता है और उसका एक फेमस डायलॉग है, जो भरोसे वाले होते हैं वही डॉट डॉट होते हैं। ये रिक्त स्थान आप खुद अपने दिमाग में भर लेना। अभी मैं मुद्दे की बात करता हूँ। मैं ऐसी बातें जनरली तो नहीं करता, पर मैं एक शख्स के बारे में बताना चाहता हूँ और उसकी करतूत के बारे में आपको अवेयर करना चाहता हूँ। उस पर्सन का नाम है Satendra Siwal, उत्तर प्रदेश के हापुड़ डिस्ट्रिक्ट का रहने वाला है और करता क्या है, ये एक गवर्नमेंट ऑफिसर है। अब जब गवर्नमेंट ऑफिसर है तो ये कहीं ना कहीं कार्य कर रहा होगा डेफिनेटली। जैसे भारत के दिल्ली में बहुत सारे देशों के दूतावास होते हैं, उसी प्रकार जो रूस है, रसिया अंग्रेजी में बोलते हैं कई लोग, उसकी राजधानी है Moscow और Moscow में भी अलग-अलग देशों के दूतावास है। डेफिनेटली भारत का भी वहाँ पे दूतावास है। तो जो ये Satendra Siwal करके इंडिविजुअल है वो वहीं पे पोस्टेड था। अब इसका काम क्या था, तो इसका कार्य था इंडियन बेस सिक्योरिटी असिस्टेंट, ऐसी सेवाओं में ये कार्य कर रहा था। अब हुआ क्या कि जो इंडियन आर्मी की और विदेश मंत्रालय की अलग-अलग महत्वपूर्ण हाईली कॉन्फिडेंशियल जो इंफॉर्मेशन थी इसके पास थी। इनकी करतूत ये है कि जो पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है ISI, उसकी किसी महिला हैंडलर के से ये हो गए हनी ट्रैप। बहुत सारी देश की जो कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन थी रिलेटेड टू विदेश मंत्रालय और रिलेटेड टू इंडियन आर्मी, इन्होंने उसके साथ शेयर की और इनकी जो चर्चा उस हैंडलर से जो पाकिस्तान बेस्ड थी उससे कई बारी बात हुई और ये हनी ट्रैप होकर या कि कुछ पैसों के लालच में देश की सुरक्षा से रिलेटेड इतनी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन इन्होंने दाव में लगा दी। अब ये तो इनकी करतूत हुई। अब सोचेंगे कि ये पता कैसे चला, तो जो उत्तर प्रदेश का एंटी टेररिज्म स्क्वाड है UP ATS, इनको कई सारे इनपुट मिले। होता क्या है, कई सारे अंडर कवर एजेंट्स होते हैं, कई जगह से कई कई जगह से कई बारी UP ATS को ये इंफॉर्मेशन आ रही थी कि जो पाकिस्तान का ISI है उसमें अपने नेटवर्क को, अपने इंटेलिजेंस यानी अपने खुफिया नेटवर्क को भारत में अलग-अलग जगह जो अपना नेटवर्क है इसका, इसका विस्तार करना चाहता है। और इस सब के, इस सब कार्यक्रम में कई बारी होता है कि बहुत ज़्यादा पैसा भी देना पड़ता है। इसी नेटवर्क का ये हिस्सा Satendra Siwal बन गए और भारत की बहुत हाईली कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन पाकिस्तान की एक महिला जो मुख्यतः उनकी इंटेलिजेंस एजेंसी की ही हैंडलर होगी तो उसके साथ शेयर कर दी। अब भी UP ATS को ये बात मिली तो जो UP ATS का मेरठ, मेरठ ब्रांच है उनको इन्होंने बुलाया, इनके पास से कई सारे मोबाइल फोन जब्त किए और बहुत सारी जो बातें हैं इन्होंने कबूल भी करी कि हाँ हम हमारे द्वारा इस प्रकार की सूचनाओं को इस तरह से शेयर किया गया। जब इनका रिकॉर्ड खंगाला गया तो मल्टीपल टाइम्स इनकी उस हैंडलर से कंटिन्यूअसली बात होती थी और अलग अलग चीजें इन्होंने उसके साथ शेयर भी किया है। अब देखिए, ऐसी समस्या ये कोई नई नहीं है। पिछले ही वर्ष एक बारी डीआरडीओ के एक साइंटिस्ट के साथ ऐसा हनी ट्रैप का मामला है। तो कई बारी अलग अलग ऐसी घटनाएँ होती हैं जो देश को और देश की सामरिक सुरक्षा को बेहद चिंता में डाल देती है, क्योंकि जो हमारे एनिमी कंट्री, चाहे चाइना हो चाहे पाकिस्तान हो, वो इस प्रकार की इंफॉर्मेशन को चुराने और भारत में और भारत में अनावश्यक मानसिक दबाव बनाने का जो प्रयास है वो निरंतर जारी करते हैं। वैसे उनकी कितनी भी आर्थिक तंगहाली हो, पर ये सब क्रियाक्रम के लिए उनको पैसे तो मिलते ही हैं। जो पाकिस्तान को चला रही है वो pakistan army है, तो देश में चाहे कितनी भी बुरी हालत हो, pakistan army के पास पैसे की कमी नहीं होती। और यदि कभी दिक्कत होती है तो चाहे मिडिल ईस्ट से चाहे यूएस से, कई बार ही उनको हेल्प तो मिलती ही रहती है। तो ये एक इंफॉर्मेशन थी। मैं अपनी ओर से आपको भरोसा दिलाता हूँ कि जो Satendra Siwal जैसे गीदड़ है, इनको निकाल, इनको पकड़ने के लिए भारत में बहुत बड़े जाबाज और ईमानदार ऑफिसर हैं। और आज भी एनएसए अजीत डोभाल जैसे बहुत जाबाज और बहादुर ऑफिसर हैं। ऐसे गीदड़ों को टाइम टू टाइम निकालते रहेंगे और उनको सही जगह पहुंचाते भी रहेंगे। जैसा रिसेंटली आपने देखा ही है, जो सो कॉल्ड खालिस्तान की मांग करने वाले थे वो किस प्रकार से टाइम टू टाइम ऊपर पहुंचे हैं, वो इन्फॉर्मेशन आपको पता ही होगी। और इवन पाकिस्तान के कैसे कुछ टेररिस्ट कैसे अनजान व्यक्तियों के द्वारा कहाँ पे पहुंचा दिए गए हैं, इसकी भी खबर शायद आपको पता ही होगी। तो आपको इतनी ज़्यादा चिंता करने की बात नहीं है, क्योंकि हमारे बहादुर और ईमानदार ऑफिसर्स ऐसे लोगों को, ऐसे समाज के कीड़ों को निकाल के टाइम टू टाइम फेंकते रहेंगे और भारत माँ की सुरक्षा में किसी भी प्रकार की आंच नहीं आने देंगे। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी और Satendra Siwal की करतूत के विषय में आपका क्या मानना है, कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। मिलते हैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक thank you so much for watching this video and जय हिंद।